एप रिखेश्य सब्सक्राइब है पर भी हमने previous lecture के अंदर क्या cover किया था तो previous lecture के अंदर हमने types of solid देखे थे molecular solid क्या होता है metallic solid क्या होता है ionic solid क्या होता है और covalent or network solid क्या होता है और आप सबको याद होगा भी मैंने in text questions भी आपको as a homework दिये थे तो आज के इस video crystal lattice and unit cell आज के इस video lecture पर चलने से पहले अगर किसी student ने चानल को subscribe नहीं किया है तो वो चानल को भी subscribe कर सकते हैं मेरे चानल का नाम है शौरय क्रूवर और उसके साथ आपको bell icon देखने को मिलेगी bell icon को press करने से क्या होगा next video डल चुकी है यह notification आपकी screen पर खुद बखुद आ जाएगी सब हम देखते हैं हमारा in text question सबसे पहला in text question है 1.5 जो नंबर है मैं read कर रही हूं देखिए classify the following solids आपने यह करना है जो आपको solids दे रखे हैं इनको आपने classify करना है in different categories इनको different categories में based on the nature of intermolecular forces operating in them आपको पता है जो इनके बीच में intermolecular forces होती है जो इनके बीच में operate कर रही होती है उसकी help से आपने इन solids को इनके types के अंदर classify कर देना है ठीक है आपको यह भी आदो कि मैंने टेबल बनवाया था आपको रूपर भी जब हम NCRT पढ़ रहे थे तो हमने एक टेबल के थ्रूइस से याद करने की कोशिश की थी उस सेबल में भी मैं आपको दिखाती हूं स्टूडेंस हमने क्या किया था यहां पर आपको देखने को मिलेगा यह देखिए यहां देख सकते हो भी यह है bonding and attractive forces देखिए bonding and attractive forces तो यहां पर सबसे पहले जब हमने molecular solid को देखा था उसमें देखा भी non-polar, polar और hydrogen bonded में वो divided है और उसके अंदर किस तरह की forces है वो भी हम देख सकते हैं तो इसी intermolecular forces के basis पर हमने क्या करना है इनको classify करना है into its following types सबसे पहला जो आता है हमारे पास वो आता है potassium sulphate students potassium sulphate जो है वो किसके अंडर लाए करता है potassium sulphate लाए करता है ionic solid के अंदर किसका example है यह ionic का अंदर है तो जो ionic वाले उनको मैं green से mark करूंगी ठीक है आगे रेखिए अब आता है हमारा तिन जो तिन होता है students तिन आता है metallic solid के अंदर तेंट किसके आता है metallic solid के अंदर तो यह चीज आपको याद ही करनी होगी क्योंकि कई एक्जाम्पल्स हैं, याद नहीं करोगे, तो प्रॉब्लम हो जाएगी, यह तो कुछ है नहीं भी हाँ, इसकी कोई ट्रिक को, इसकी कोई ट्रिक नहीं है, आपको समझना ही होगा, भी आइनिक सॉलिट्स जो होते हैं, और पोटाश्यम सलफेट वो आइनिक सॉलिट के अंदर आता है, तिन जो है, वो मटालिक होता है, मटालिक के अंदर आपको अल्रीडी बता चुकी हूँ, भी किस तरह से, इलेक्ट्रों मतलब जो करनल और जो हमारे उसकी इंट्राक्शन हमी देखने को मिलती है, फिर आता है स्टूडेंस बेंजीन, बेंजीन जो होता है, वो मॉल जो होता है, उसका हम कलर दूसरा कर देते हैं, ताकि सारों को डिफरेंट कलर से लिखे, तो यूरिया जो हमारा होता है, यहां लगा लिजेगा, यूरिया आता है, पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिट के अंदर, ठीक है, उसके बाद स्टूडेंस हमारा जो नेक्स एक्जाम्पल ह ammonia भी जो है, वो polar के अंदर ही आता है, इसलिए मैं इसे भी pink से mark कर रही हूँ, फिर आता है हमारा water, water आपको पता ही है, water के अंदर hydrogen bonding हमें देखने को मिलती है, भी जब एक water molecule, किसी और एक water molecule के साथ क्या करता है, hydrogen bonding शो कर देता है, तो water क्या है, जिसमें hydrogen bonding, H bond हमें देखने को मिलेगा, between two molecules, अब आता है zinc sulfate, zinc sulfate students ionic solid है, इसलिए से मैं green color से ही represent कर रही हूँ, क्योंकि हम ionic को green से ले रहे थे, तो zinc sulfate भी क्या आता है, ionic solid के अंदर आता है, उसके बाद students हमारे प solid, ठीक है, covalent या फिर network solid, तो इसको मैं दिखा देती हूँ, red से, ओके, graphite हमारे कौन सा है, covalent वाला है, आगे देखिए, rubidium, rubidium किसके अंदर आता है, rubidium metallic के अंदर आता है, इसलिए से मैं yellow color से mark कर रही हूँ, ठीक है, argon, argon जो students है, वो भी non-polar molecular solid है, तो non-polar को हमने purple से represent किया था, silicon, silicon के अगर बात मैं करती हूँ, silicon carbide के बात करती हूँ, तो यह covalent और network solid के अंदर लाए करता है, जो कि मैंने red color से show किया है, ठीक है, आप देखिए, हमारा 1.5 है, question थोड़ा सा हौचपोच हो गया है, बढ़ मैं आपको दुबारे से एक पर repeat कर देती हूँ, potassium sulphate जो है, वो ionic solid होता है, और ionic solid जो हमें दे रखे हैं, उनमें से zinc sulfide है, ठीक है, उसके बाद metallic solid कौन से कौन से है, tin है और rubidium है, उसके बाद हमारा जो non-polar molecular solid है, वो है benzene और argon, और उसके बाद हमारा polar molecular solid है, वो है urea और ammonia, उसके बाद hydrogen bonding जो शो करता है, वो है water, और फिर covalent molecular solid हमारा आता है, graphite और silicon carbide, तो यहीं पर जो हमारा 1.5 question था, यह solve हो चुका है, अब मैं आपको बताने लगी हूँ 1.6 question, देखो 1.6 question वो क्या कहता है, read करते हैं, उससे पहले आप इसको note कर लीजे, screenshot लेगे, क्योंकि मैं इस चीज को delete कर देते हूँ, सो दाट हम आगे देख सके, ओके, हाँ जी students, अब मैं 1.6 question number read कर रही हूँ, solid A is very hard electrical insulator, जो solid A है, वो बहुत ही hard है, और वो electrical insulator का काम करता है, किस में, वो solid state में भी और molten state दोनों में, electrical insulator का काम करता है, and melts at extremely high temperature, और वो बहुत ही जादा temperature पर melt भी हो जाता है, what type of solid is it, यह कौन सी तरह का solid है, तो आप सब को मैंने उपर table बनाया है, अगर आप उस table को देखो के तो आपको पता चलेगा, भी यह जो solid होता है, जिसके अंदर वो अपनी molten state और solid state के अंदर electrical insulator का का काम करता है, इसे हम कोवलेंट और network solid बोलते हैं, कौन सी तरह का यह solid है, यह है, कोवलेंट और network solid, ठीक है, आपको मैं एक बर उपर table भी दिखा देते हूं, फिर से आप देख सकते हो, यह रहा, कोवलेंट और network solid जो है, मैंने आपको क्या question में बोला, भी ऐसा solid, जो molten state और अपने solid state के अंदर electrical insulators का काम करता है, तो आप यहां देख सकते हैं, भी insulators का ही काम करेगा, और यह होता है, हमारा कोवलेंट और network solid, और अगर आप बाकी देखना चाहोगे, तो बाकी के अंदर आप देख सकते हो, ठीक है, अगर मैं आपको starting से दिखाते हूं, तो मैं देखो, molecular solid जो है, molecular solid है, भी वो conductor है, solid में, और molten state में, और question में उसने हमसे ही पूछा है, भी वो क्या है, भी वो insulator का काम करता है, solid state में, और molten state में, तो insulator का काम सिरफ covalent और network solid ही करते हैं, और इनका more example अगर देना चाहते हो, तो आप ऐसा ही ओटू, quards का दे सकते हो, diamond का दे सकते हो, तो 1.6, hopefully आपका answer clear हो चुका होगा, ठीक है, आगे देखिए students, ionic solids conduct electricity in molten state, जो next question है, मैं रीट कर रही हो, 1.7, ionic solid क्या करते हैं, वो, एक और चीज, एक और अब आप सब कहेंगे, भी माम जैसे ऊपर यहां mention नहीं कर रहा का, molecule और solid का, भी वो, मतलब, solid state और molten state में क्या दोनों में insulator का काम करते हैं, तो देखो, question बसने बूला है, भी high temperature पे भी melt करते हैं, और यहां पर इसका melting point low है, molecular वाले का, और covalent वाले का, जो temperature है, बहुत ही ज isolator का काम करता है, तो यह दोनों properties लाए करते हैं, covalent और network solid में, तो यह confusion मत create करना, melting point भी याद होगा, तो आपके लिए easy हो जाएगा, अब जैसे कि मैं बात कर रही थी 1.7, जो हमारा question है, भी ionic solid क्या करते हैं, वो electricity को conduct करवाते हैं, molten state में, लेकिन solid state में ऐसा नहीं होता, reason क क्या है, तो मैं आपको इतना पताती हूँ, जो electricity conduct नहीं हो पारी, लेकिन molten state में हो केता है, electricity conduct इसलिए हो पारी है, क्योंकि क्या होता है, solid state के अंदर, ions held होते हैं, together, solid state में आपको पता होगा, जो ions है, वो बहुत tightly packed होते हैं, एक दूसरे से बहुत tightly held होते हैं, तो इनकी move नहीं कर सकते हैं, तो electricity को conduct नहीं कराते हैं, लेकिन molten state के अंदर ऐसा नहीं होता, molten state के अंदर, they are free to move, वो बहुत easily इदर उदर move कर लेते हैं, और वो क्या करते हैं, electricity को conduct करवा देते हैं, इसका तिरफ एक ही एक reason है, उसकी arrangement कैसे होती है, solid state में जो particles होते हैं, बहुत tightly packed होते हैं, इस वज़े से क्या होता है, students, इस वज़े से वो क्या करते हैं, electricity को conduct नहीं करते हैं, लेकिन molten state में, they are free to move, अब देखें, students, हमारा जो last question आता है, in-text question, जिसे मैं बोलती हूँ, 1.8 जो है, हमारा, क्या question है, what type of solids are electrical conductors, malleable and ductile, तो यह अगर देखो, अगर आपको table याद है, तो अगर आपको table याद है, तो अब बहुत easily इसका answer दे सकते हो, students, यहीं पर जो हमारे in-text questions थे, वो तो finish होते हैं, अब जो आज का हमारा video lecture, जो main topic जहां से शुरू होता है, वो आता है, crystal lattice and unit cell, क्या topic है हमारा crystal lattice and unit cell, देखे, अब मैं line to line से read करने वाले हूँ, साथ- आप सबने कभी सोचा होगा, when tiles are placed to cover a floor, हम क्या करते हैं, जब भी मालुक घर बनाते हैं, तो tiles अगर place करते हैं, किसी भी floor पर, when tiles are placed to cover a floor, किसी floor को cover करने के लिए, तो आपने देखो, अगर tiles को cover करने के लिए, एक manner होता है, ऐसे, तो नहीं है न भी, एक ताईल इदर है, एक किदर है कुछ ऊट पर टांग सी लगी है, नहीं, एक sequence में लगती है, एक arrangement में लगती है, तो देखो, वो क्या कहता है, you must have noticed that tiles are placed to cover a floor, a repeated pattern is generated, मतलब एक repeated pattern चलता है, भी पहले एक लगी है, मतलब एक लगी है, उतने ही distance पर दूसरी लगेगी, तीसरी फिर उतने ही distance पर चौ कार से लगेगी, if seeing, if after seeing tiles on the floor, अगर हम tiles को floor पर रख देते हैं, एक बड़ अभी हमने proper उसको नहीं किया है, सिरफ रखा है, तो हम क्या करते हैं, जहां जहां हमने tiles रखनी हैं, हम वहां पर एक एक point लगा देते हैं, if after seeing tiles on a floor, we mark a point at the same location in all tiles, हम क्या करते हैं, हम mark कर देते हैं same location all tiles में, that is center of the tile, मालो यह tile है जैसे, तो यह tile mark करनी है, भी यहां लगेगी, तो मैंने क्या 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 point consider कर लिए, अभी यह एक point है, फिर एक point है, तो यहां एक tile आजेगी, और एक tile यहां आजेगी, तो center, जो tile का center है, उसको हमने बहां पर एक point लगा दिया, और फिर tile को by placing tiles, तो एक तरह से मैं कह सकती हूँ, यह मेरे पास क्या गया, भी यहां पर मैंने tiles रखनी है, ठीक है, this के folding is a space lattice on which two-dimensional pattern has been developed by placing structural units on its sets of points, देखो, यह जो हमने method किया, भी हमने points, points, points से लगा दिया, भी यहां पर particle आकर, मतलब यहां पर tile आकर arrange हो जाएगी, देखो क्या किया, मैं आपको in shot बताती हूँ, अगर आप normal बात करो, भी आपने अगर ना tile लगानी है घर पे, तो आपको क्या देखना पड़ेगा, भी equal distance पर लग रही है, आपने क्या किया, एक बर एक tile को रखा, फिर दूसरी तीसरी, मतलब एक पहले तो आपने manner बना लिया, भी ऐसे लगा जाए, उस पैसे तो होगा नहीं possible, मतलब और फिर आपने करते हो, center पर एक point लगा देते हो, जब आप सारी tiles उठा लेते हो, तो वो point, point, point देखने को मिलेंगे, अब वो point क्या होते है students, वो point हमें क्या help करते है, उस जो points को, अगर हम बोलें भी, जब हम किसी भी चीज को, उस में होता है, हम क्या करते है, dot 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 लगा देते हैं, जिसे space lattice भोलते हैं, lattice points वो points होते हैं, जिस पर particles को हम रख सकते हैं, तो अगर मैं पहले dot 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 लगा दूँगे, भी यहाँ पर particles arranged होंगे, तो वो dot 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 क्या represent करता है, वो उसका space lattice होता है, भी इन points पर further जो हमारे particles है, ions है, atoms है, molecules ह वो आकर लगेंगे और वो एक हमारा structure फॉर्म कर देंगे, तो देखो अब यहाँ पर मैं एक बर इस paragraph को दुबारा line to line read करते हूँ ताकि आपको clear हो जाए, you must have noticed, आप सबने सोचा होगा, that when tiles are placed to cover a floor, जब हम किसी floor को cover करने के लिए tiles को रखते हैं, a repeated pattern is generated, एक repeated pattern generate होता है, if after setting tiles on the floor, जब हम floor पर tiles को set कर लेंगे, we mark a point at the same location, हम उसी same location पर point mark करेंगे, in all the tiles, सारे tiles में, मतलब center of the tile में हमने कर दिया, and see the marked position only ignoring the tiles, बस tile को ignore करके, अब उसके points, points को देखो एक बारी, we obtain a set of points, हम ना बहुत सारे मतलब points को, points का set obtain करेंगे, this set of points is a scaffolding on which pattern has been developed, मतलब एक pattern developed हो गया, ये point उन्हें represent करता है, ये जो सके folding होता है, मतलब ये जो points के लगाने का तरीका है, is a space lattice, ये एक space lattice होता है, on which two dimensional pattern, मतलब दो dimensional pattern हमने शो कर दिया है, जैसे एक X-axis वाला हो गया और एक Y-axis वाला हो गया, ठीके देखो, उसके बार देखिए, that is tile in this case, the structural unit is called base or motive, जो इसका structural unit होता है, मतलब जो बार-बार repeat होने वाली चीज होती है, उसको हम बोलते है, bases या फिर motive, ठीक है, when motifs are placed on the points in the space lattice, जब हम motifs को place करते हैं, space lattice में, a pattern is generated, देखो कैसे, आपको यह पर देखने को मिलता है, भी किसी उसने का structural, किसी crystal structure को बनाने के लिए motive की ज़रूरा थी, motive कैसा दिखता है, कुछ इस प्रकार का दिखता है, हमने क्या किया, सबसे पहले space lattice बना लिए, space lattice में क्या करते हैं, हमने point, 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 point ऐसे करकर के, एक particular arrangement शो कर दी, भी ऐसे जा रहे हैं, फिर एक के नीचे ही, एक मिलेगा, इसके नीचे ही है, फिर इसके नीचे ही है, इसके नीचे ही है, इसके नीचे ही है, इसके नीचे ही है, तो lattice point बना दिया, अब हम क्या करेंगी, मैंने क्या बोला था, जब हम space lattice बना लेते हैं, उन lattice points पे हम further आगे जाकर particle को तो वह बनाता है तो अम मैंने क्या कर दिया इन पर रखतीया तो इससे मेरे पास क्या आगा है hypothetical structure obtained हो जाता है तो मोटिव क्या होता है इक structural unit होता है जिसे हम basis भी कहते है motive भी कहते है when motives are placed on the points in space lattice जब मोटिव को इस place lattice पे place करते है है अब pattern is generated टी पैटरन क्या होता है students generate हो जाता है in crystal structure crystal structure के अंदर क्या होता है motive is molecule motive क्या होता है अब देखो यह तो उसमें jack just an example दीया वह जधा मोटिव actually chemistry में क्या होता है क्रिस्टल structure में क्या होता है कोई भी atom हो गया कोई भी molecule हो गया ठीक है उसको मोटिफ कहते हैं a space lattice also called a crystal lattice space lattice जो होता है उसको हम crystal lattice भी बोलते है students ठीक है is a pattern of points मतलब यह जो space lattice space lattice क्या हुआ भी जो हमारा जिसमें dot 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 लगाया और crystal lattice क्या हुआ भी उसके जब हमने points लग वो रख दिये particles रख दिये तो space lattice को crystal lattice भी कहते है और यह कैसा pattern होता है जो क्या करता है different जो locations है इन मोटिफ की वो help करता है भी यहां पर particle arranged होंगे in other words दूसरे words में देखो space lattice is an abstract एक space lattice क्यों एक abstract होता है जो crystal structure बनाता है when we place motive in an identical manner जब हम मोटिफ को एक identical manner में बनाते है ना points of मलब जो space lattice के points पर हम motive को रख देते हैं मतलब अपने particle को रख देते हैं तो हमें crystal structure obtained होता है और यह crystal structure basically क्या show करता है यह crystal structure एक motive को show करता है और two dimensional lattice को show करता है ठीक है सबसे पहला काम जो आपने क्या करना है मैंने आपको बोला था अगर मैं दो दो paragraph करके रीड कर वारी हूं तो आपका काम मुन अच्छे भी उन paragraph को साथ के साथ रीड करो यह आपके लिए beneficial है अभी तो आप रीड कर लोगे बाद में अभी नहीं करोंगे मालो तो बाद में भूल जाओगे सिरफ सुनने से कुछ भी नहीं होगा खुद से रीड करो तो विडियो को pause करके आप क्या करोगे इसको रीड करोगे crystal lattice and unit cell 1.4 वाले topic को इसके बाद क्या है मैं 1.6 जो डाइग्राम है figure है यहां से क्या करने वाली हो हमारा topic स्टार्ट करने वाली हो डियर स्टूदेंस ठीक है आगे देखिए special arrangement of lattice points give rise to different type of lattice अब यहां पर जो हमें lattice point के arrangement देखने को मिल रही है ना यह हमें 2 तना के lattice दिखाते हैं 1.6 फिगर जो है वह arrangement होता है points का दो different lattice में एक तो arrangement होती है भी एक एदर एक एदर एक एदर एक एदर एक एदर ऐसे चलते रहा हो एक arrangement क्या होती है अभी दो particles के नीचे एक particle है समझ पारे हो यह arrangement ऐसी है भी एक particle फिर दो फिर तीन फिर चार फिर नीचे भी एक दो तीन चार एक particular manner है लाटेस भी के अरेंजमेंट के दो पार्टिकल के नीचे एक particle फिर उसके नीचे दो फिर एक उसके नीचे यह तो आगे देखिए in case of crystalline solid वो कहता है crystalline solid के case में हमने 2 तरह के solid पढ़े थे amorphous solid और crystalline solid वो कहता है crystalline solid के case में space lattice is a 3 dimensional array of points जो space lattice होता है वो 3D arrangement होता है points का मतलब 3D representation होती है the crystal structure is obtained जो crystal structure हमें obtained होता है कैसे obtained होता है by associating the structural motif with lattice point जब हम lattice point के साथ क्या करते है मतलब जो हमारी structure से उनको जोड़ते है मतलब हम crystal structure कैसे बनाते है उन lattice point पे जब हम particle को रखेंगे तो crystal structure बनेगा है ना each repeated basis और motive हर repeated basis या motive का एक same structure होता है एक particular orientation होती है ठीक है एक crystal के अंदर the environment of each motive जो हर motive का environment होता है is same throughout the crystal except on the surface surface को छोड़कर बाकी सारी जगा पर जो हमें हर motive का मतलब motive जो particle हम रख रहे है उनका environment हमें same देखने को मिलता है ठीक है उसके बाद देखिए following are the characteristics of a crystal lattice क्या characteristics होती है crystal lattice की सबसे बहले characteristic होती है each point in a lattice हर point जो lattice में होता है उसको lattice point केते है या फिर lattice side केते है ठीक है तो जैसे मैंने अब यहां पर शोगर था भी दो तरह के lattice होते है एक ऐसा होता है भी एक दो तीन चार नीचे भी कैसा होगा एक दो तीन चार तो यह जो एक point है students इस एक point को बोलते है lattice point या फिर इसको क्या बोलते है lattice side बोलते है उसके बाद क्या है each point in a crystal lattice हर point जो crystal lattice में होता है represents one constituent particle मतलब इस एक point पर क्या होगा आगी जाकर एक constituent particle place होगा फिर इधर एक particle place होगा फिर इधर और फिर इधर फिर इधर फिर इधर फिर इधर और फिर इधर तो हर एक lattice point पर एक particle फर्दर आगे जाकर place होगा, ठीक है, आगे देखिए, जो क्या हो सकता है, जो एक atom भी हो सकता है, molecule भी हो सकता है, या एक ion भी हो सकता है, lattice points are joined by straight lines to bring out the geometry, अब क्या होता है, lattice points को हम जोइन करते हैं, जैसे एक point आना, इसको इससे join किया, फिर इसको इससे join किया, फिर इसको इससे, फिर इसको इससे, तो ऐसे, हर lattice point को हम क्या करते हैं, join करते हैं, straight line से, ताकि हम एक geometry क्या कर सके, obtain कर सके, ठीक है, अब आपने का करना है, वीडियो को pause करके, फटा-फट से इसको पहले read करना है, अब मैं आपको जो है next आगे line से read कर वाना शुरू करते हूं, तो explain करना है, तो मुझे पूरे room को study करने की जरूरत नहीं है, मैं इस room में से कैसे part को निकाल सकती हूं, जो बार-बार repeat होने से room बनाता है, कैसे, इस चीज को explain करने के लिए आपको छोटी सी चीज बनाती हूं, देखो, यहां पर अगर आपको मैं कहूं भी मैंने ये solid object बनाना देखो, मैं आपको कह रहे हूं भी, अगर मैं इस room की बात करती हूं, तो यह देखो, room क्या है, x square है, कुछ इस तरह का, तो यहां पर मैं कहती हूं, भी, इसको मैं ऐसे divide करती हूं, ठीक है, ओके, आपको इस structure देखने को मिल रहा होगा, इस structure के अंदर मैं अगर आपको कहू मुझे यह है, मुझे बड़े वाला structure बनाना है, तो मैं कैसे बना से तुम एक एसे बना से, मुझे इस बड़े वाले के study करनी है, तो यह आपर जो यह चीज आपको देखने को मिल रही है, इस चीज को बाहर-बार repeat करेंगे, मालों, इस चीज को यहां रिपीट किया, पिर तो इस चोटे स्क्वैर को बार बार रिपीट kangarai को करने से बड़ा सब स्कुयर बन जाता है तो अगर हमें एक फोटे स्क्वैर की प्रॉपर्टी को स्टड़ी करने तो बारकी सब हो जाएगी clicking चोटे स्कुएर को हम बोलते है यूनिट सेल जो बार-बार रिपीट करके क्या बनाता है एक बड़ा क्रिस्टल स्रक्चर बनाता है आगर आपनी चोटे होते हैं वो खेला होगा ना एक सॉलिट वाली गेम होते थी डिफरेंट कालर्स वाले रेड होती थी लाइन येलो होती ब्लू होती थी उसको ऐसे से करते थी तो जो उसके अंतर छोटे वाला सॉलिट होता है उसको यूनिट सेल कहते है जो बार-बार-बार रिपीट करने से क्या होते है बड़ा स्ट्रक्चर बन जाता है यहां में एक दिवार की बात करूं जब भी आप घर बनाते तो आपको ब्रिक्स होते हैं ब्रिक्स को बार-बार-बार लगाने से ही एक दिवार बनती है तो एक ब्रिक उस दिवार की क्या होगी यूनिट सेल के लाएगी जो ओन रिपीटिशन एक बड़ा सा स्ट्रक्चर बना दोती है यूनिट सेल क्या होता है ऐसा स्मॉल लेस्ट मैं कहूं से यह this small part is called unit cell, यह small part होता है unit cell, ठीक है, one can choose unit cell in many ways, मदब हर को unit cell को बहुत सरी तरीकों से select कर सकता है, normally that cell is chosen which has perpendicular sides, हम वैसे normally उसको select करते हैं, जिसमें क्या होता है, which has perpendicular sides of shortest length and one can construct entire crystal by translation displacement of the unit cell in three dimensional, basically units cell, लोग वोग लेते हैं, जिसके अंदर क्या होता है, जिसके अंदर जो perpendicular sides होते हैं, उनका distance कम होता है, student sorry for the disturbance, ठीक है, हाँ जी, sorry for the disturbance, तो मैंने आपको बोला, भी normally हम वो unit cell लेते हैं, जिसके अंदर क्या होता है, जो perpendicular sides होते हैं, वो shortest length की होती है, और हम उसे बना के से सकते हैं, हम उसके translation displacement शोग करके बना सकते हैं, जो figure आपको 1.7 होता है, यह आपको दिखा सकता है, unit cell का structure भी किस तरह से unit cell बना होता है, तो यह कुछ इस प्रकार से unit cell बना होता है, देखो कैसे, यह देखो, जैसे मैं color दूसरा ले लेती हूं, हाँ, यह unit cell है, यह एक region, यह इतना structure को form करता है, आप देखे, generating hypothetical two-dimensional structure by shifting the squares in the direction of arrow, मतलब आप ऐसे ऐसे करके squares को लगाते जाओ, और एक बड़ा सा हमारे पार structure क्या हो जाएगा, obtain हो जाएगा, आगे देखिए, in two-dimensional, अब parallelogram with sides of length A and B, an angle R between these sides is chosen as a unit cell, वो कहता है, जब हम two-dimensional की बात करते हैं, तब हम एक parallelogram को unit cell consider करते हैं, जिसकी length A होती है, और length A और B होती है, और दोनों के बीच का angle R होता है, तो आप यह देख सकते हो, आपके पास एक बहुत अच्छा सा possible unit cell है, two-dimensional में, two-dimensional में कैसे unit cell बन सकते हैं, देखो, पहला unit cell बनता है, जिसके अंदर length आपको AA देखने को मिल रही है, और इस structure देखने को मिलता है, और एक यह है, जिसके अंदर यहां पर आपको यह angle जो है, वो gamma देखने को मिल रहा है, तो यह देखो, जो मैंने अभी आपको structure बना के दिखाया था, खुछ से square बनाया था, उसमें क्या था, unit cell बनाता है, तो यह red वाला region क्या होता है, यह unit cell है, इसको बना दोगे, तो उन points पर आप NA positive को CL negative को रखोगे, आगे देखो, a portion of three dimensional crystal lattice, जो 3D crystal lattice है ना, वो आपको दिखाया गया है, इस figure के अंदर, 1.9 के अंदर, जो अभी आपको उपर दिखाया था, यह विला, है ना, अब वो देखो, वो क्या कहता है, three dimensional crystal lattice में देखा क्या जाता ह है, इसमें ही होता है, its dimension along three edges, हम ना, three edges के along इसके dimension लेते हैं, मत अब यहाँ देखो, यह वला हमारी हो जाएगी a, यह वली हमारी edge length हो जाएगी b, और यह वली हमारी हो जाएगी c, तीन dimensional का मतलब क्या होता है, x-axis, ठीक है, y-axis और z-axis, मानते हो, two dimension के अंदर कौन से आते है, x-axis और y-axis आते हैं, तो यह जो x-axis है, हमने यह b लिया, edge length, यह जो y-axis, a लिया है, और z-axis है, वो c लिया है, तो देखो, its dimension along three edges, a, b, c, these edges may or may not be mutually perpendicular, ज़रूरी नहीं है, यह एक दुसरे की mutually perpendicular हो या ना हो, तो यह हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती, second चीज क्या देखी जाती ह में, angle between the edges, मतलब अगर आप b और c के बीच का angle देखोगे, यह देखो, अगर आप b, यह b है, और यह c है, इन दोनों के बीच का angle देखोगे, तो यह होता है, alpha, अगर वो कहता है, आप के करते हो, b और c के बीच में देख लिया, अब a और c के बीच में देखो, a है यह और c ह इन दोनों के बीच का एंगल देखोगे तो यह है βीटा और अगर इन दोनों के बीच का एंगल देखोगे तो यह है गामा समझ पारे हो तो इनके बीच का एंगल आप ऐसे note कर सकते हो dear students आगे देखो वो कहता है doing does a unit cell अगर हम एक unit cell की बात करती हूँ जो 3D structure में present है उसके 6 parameter होते हैं तीन तो edges होगे A, B, C और तीन ही angle होगे जो उनके बीच में लाए करते हैं अलफा, बीटा, गामा ये जो parameters होते हैं न टिपिकल unit cell के इनको हमने figure 1.10 में आपको show कर दिया है तो आप क्या करोगे, वीडियो को pause करके सबसे पहले इसको read करोगे अभी तक students हमने क्या पढ़ा में quick revision आपको देती हूँ फिर आगे चलेंगे सबसे पहले हमने in-text questions करें, पांच in-text, चार in-text questions थे फिर crystal lattice और unit cell के होता है, lattice के होता है, ऐसे points जो arrangement show करता है किसी भी structure की और अगर हम उसके उपर किसी particle को रग देते हैं तो वो crystal lattice बना देते हैं, ठीक है मतलब जो modify को रग देते हैं वो भी एक तरह का particle ही होता है, वो atom, molecule या फिर iron कुछ भी हो सकता है उसके बाद मैंने आपको unit cell के बारे में बताया और अब मैंने आप बात करी, मैंने भी अगर 3D structure है तो उसमें 6 parameter होते हैं, तीन तो edge length होती है और तीन ही angle उनके बीच के होते हैं, अब students हम topic पढ़ने वाले हैं, 1.4.1 यानि की primitive and centered unit cell primitive or centered unit cell क्या होता है, देखो, दो तरह के cell होते हैं, एक होते हैं primitive, एक होते हैं centered primitive cell वो होते हैं, जब particles हमें सिरफ corner पर देखने को मिलते हैं, तो वो होते हैं unit cell, concept primitive देखो unit cell बनाती हूँ, मैं unit cell कैसे बनाना है, आप भी बनाईएगा, NCRT में ही साथ में यह हमारा क्या है unit cell, एक छोटा सा square जो बार-बार repeat करने से क्या है, बड़ा सा structure बना देगा, तो अगर मैं कहूँ, पार्टिकल यहां पर सिरफ corner corner पर है, corner हमारी यह होते हैं, पार्टिकल अगर सिरफ corner corner पर present होगा, तो वो हमारा होगा, primitive unit cell, इसको कैसे याद करना है, देखो, अब मैंने dot लगाने का मदलब क्या, dot होता है मेरा lattice point, और इस lattice point पर जब मैं किसी particle को रग दूँगी, तो मेरा क्या बन जाएगा, मैं बना मेरा structure बन जाएगा, आप देखो कमरे के अंदर examine करते हैं, बुक को नहीं आपको कमरे को भी लेके चलते हैं, जहां बैटे हो ना, अपना right hand उपर करो, left hand ऐसे first finger ऐसे उपर करो, ऐसे arrow करो, मलब जो आपके सामने वाली दिवार है, उसका बिल्कुल एक वो वाला corner और एक ये वाला corner, similarly सामने वाली दिवार के students 8 हो गए, है ना, तो मतलब क्या है, 8 corner total present है, तो दुबारा से definition देखो, when constitute particles are present only at the corner position, वो अगर सिरफ corner position पर 2 सामने 2 नीचे 4, 2 इदर 2 नीचे 8, मतलब सिरफ अगर corner पर आपको देखने को मिलता है, तो उस unit cell को हम बोलते हैं, primitive unit cell, अब आता है centered unit cell, centered unit cell वो होता है, भी corner पर तो particle मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन उसके साथ साथ वो किसी और जगा पर भी आपको देखने को मिलेगा, definition देखो, when a unit cell contains one or more constituent particles, जब एक unit cell एक से जादा constituent particles contain करता है, present at position, कहां पर, other than corner, in addition to the corner, भी corner पर तो मिलेगा ही मिलेगा, उसके साथ किसी और position पर भी आपको देखने क मिलेगा, उसे हम बोलते हैं, centered unit cell, सबसे पहला देखते हैं, सबसे बहलाता है, body centered unit cell, पहले मैं एक normal unit cell बना देती हूँ, मैं तीन बना रही हूँ, ठीक है, क्योंकि तीन टाइप्स है ना, इसकी, इसलिए, ठीक है, students आप यह देख सकते हूँ, तो normal primitive क्या होता है, जब corner पर होते हैं, सबसे पहले मैंने उपर जो structure आपको बना के दिखाया था, यह वला primitive वला है, भी सिरफ corners पे particles हैं, अब आता है body centered unit cell, body centered unit cell वो unit cell होता है, भी particle corner पे तो मिलेंगे, मिलेंगे साथ में body centered पर, तो पहले मैं particle की और बना रही है, देखो एक यहाँ, 1 एक यहाँ, 1 एक यहाँ, 1 एक यहाँ, एक यह यहाँ, यह तो corner हो गया, अब body centered पर भी मिलेंगा, जैसे उसकी, definition है centered unit cell वो होता है भी corner पर तो मिलेंगे मिलेंगे साथ ही साथ कहीं और पर भी मिलेंगे तो body center नाम बता रहा है भी body के center पर भी मिलेगा तो यह unit cell का center है तो आप देख सकते हो यह कौन सा हो जाएगा यह हमारा हो जाएगा body centered unit cell का example आप इसको side पर draw भी कर लीजेगा such a unit cell which contains one constituent particle यानि कि atom molecule ion at its body center besides the one at the corner भी corner पर तो है ही है साथ ही साथ body के center पर भी है second आता है face centered unit cell face centered unit cell क्या कहता है भी corner पर तो होना ही होना है आपको पता है centered का मतलब क्या है भी corner पर तो है ही है उसके साथ साथ एक और position तो face centered यानि की face के center पर भी है face क्या होता है देखो face मैं आपको पहला यह एक phase है ठीक है अब दूसरे color से दिखाती हूं समझना पहले face क्या है फिर लगाएंगे particle एक पीछे वाला face देखने को मिल रहा है yellow से जो दिखा रही हूं एक green देखना अगला कौन से यह वाला हो गया dark green से जो शो कर रही हूं चार हो गए ठीक है अब उसके अगला देखना एक यह उपर वाला हो गया face और ऐसी एक नीचे वाला हो गया तो टोटल कितने यह तोटल छे फेस हो गूझे मतलब हीजकी Center फेसि crystall • पेसिंतर पर अगर पार्टिकल प्लेश और पार्टिकल कहां पे आं व्लीग Smith अब आप अपने कमरें रहना पर बैट यह सामने वाली दिवारे जिस दिवार के आंगा बैठ़ ओ दो phase, एक उपर वाली दिवार phase, एक नीचे वाली दिवार phase है, चार phase, एक राइट वाली phase होगी दिवार, एक लेफ्ट वाली phase होगी, तो टोडल 6 phases है, हर phase के center पर एक particle होगा और corner पर particle होगा, तो definition देखो, such a unit cell contain one constituent particle present at the center of each phase, besides the ones that are at the corner, भी corner पर तो देखने को मिली रहा है, साथ ही साथ वह इसके center पर भी है, अब last type of हमारी जो unit cell आती है, जिसे हम कहते हैं end-centered unit cell, end-centered unit cell क्या है, in such a unit cell, इस unit cell में one constituent particle is present at the center of two opposite faces, दो opposite faces, एक सामने वाला मान लो और एक ये बिला होगा, सामने वाले face के center पर और आगे वाले face के center पर ले लो और बाकी particles कहां पर है, corner पर हैं, तो वो unit cell कौन सा हो जाएगा, end-centered हो जाएगा, या फिर जरूरी नहीं है भी सामने वाला और यही वाला लेना है, एक उपर वाला face ले लो, उसके center पर रख दो एकी नीचे वाला ले लो, कोई भी दो opposite faces के center पर और बाकी कहां पर corner पर, तो ये case किस का हो जाएगा, end-centered unit cell का हो जाएगा, अब आपने वीडियो को pause करके इसको सबसे पहले जो figures इनको draw करना है, साथ ही साथ इसके reading लीजिए, फटा-फट से 2 minute का time है, इसके बाद हम देखेंगे हमारा जो next table आता है, उससे पहले कुछ structures हैं, ओके students, आगे देखिए, inspection of a wide variety of crystals lead to the conclusion that, अब हमने बहुत सारे जब crystals study कर रहे थे तो हमें ये conclude किया, that all can be regarded as confirming to one of the seven regular figures, वो कहता है, जब हमने बहुत सारे crystal structure देखे तो हमें ये देखने को मिला, भी साथ different तरहा की structure हम देख सकते हैं, these basic regular figures are called seven crystal system, इनको हम seven crystal system कहते हैं, क्योंकि साथ तरहा की हमें देखने को मिलते हैं, to which system a given crystal belongs is determined by measuring angle between its phases and deciding how many axes are needed to define the principal feature of its shape, वो कहता है, देखो, अगर हमें किसी भी crystal को explain करना है, तो हमें उसके बारे में क्या-क्या पता होना चाहिए, मैंने अभी आपको बताया था, भी कोई भी 3D structure है, उसमें हमें 6 चीज़ों, 6 parameter होते हैं, एक तो edge length A, एक B, एक C, और 3 उनके बीच के angle, तो हम के करेंगे, different angles लेंगे, और different length लेंगे, कभी A जो है, वो B के equal है, कभी वो equal नहीं है, तो इस तरह से हम 7 different तरह के क्या करेंगे, crystal structure obtain करेंगे, सबसे पहला आता है, cubic, cubic के अंदर क्या होता है, जो A है, वो B के equal है, और B जो है, वो C के equal है, मतलब यह तीनों एक दूसरे के equal है, और यहाँ पर alpha, beta, gamma, जो इन तीनों के बीच के angle है, वो भी के 90 degree है, तो आप structure देख सकते हो, इसका, देखो, यहाँ ऊपर मैं आपको एक बड़ दुबारा दिखाती हूँ, जहाँ पर यह लिखा था, यह रहा, portion of three dimensional crystal structure in unit shell scene, यहाँ पर A, B, C हमने बोला था, तीन edges है, और बाकी alpha, beta, gamma, उनके बीच के angle है, तो इसकी help से हमने क्या किया है, साथ different तरह के crystal structure obtain कर लिए है, पहला cubic बता दिया, second आते है tetragonal, tetragonal में देखो क्या होता है, भी आपको alpha, beta, gamma जो हैं, वो 90 degree देखने को मिल रहे हैं, orthogonal में देखो, alpha, beta तो 90 degree है, ठीक है, sorry, orthorombic के case में, इसको ना एक better चीज के लिए मैं बताओ, और आप कैसे समझ सकते हो, यहाँ पर आपको एक table देखने को मिल दा है, पहले आप table को याद करो, फिर आप structure को देखो, table को जब आप देखोगे, तो सबसे पहले cubic की बात होती है, cubic मतलब किस के अंदर देखा जाता है, cubic के अंदर एक तो primitive देखा जाता है, और इसमें A, B, C तीनों इकोल होते हैं, और इनके angle भी इकोल होते हैं, 90 डिगरी के इकोल होते हैं, alpha, beta, gamma, और example है, N, A, C, L, zinc, blend A, और CU, ठीक है, फिर आता है tetragonal, tetragonal जो होता है, वो primitive और body centered variation शो करता है, इसमें A जो है B के तो इकोल है, लेकिन B, C के इकोल नहीं है, मतलब edge length A, B के इकोल है, C के इकोल नहीं होगी, और यहाँ पे angles सारे के सारे 90 डिगरी के ही इकोल है, example आप देख सकते हो, white tin है, SN O2 है, TIO2 है, C, SO4 है, यह इसके example है, फिर crystal system आता है, orthorhombic, orthorhombic के अंदर भी आप जो variation देखने को मिलती है, एक आती है primitive, एक आती है body centered, face centered, end center, ठीक है, चार देखने को मिलती है, इधर ABC जो है वो इकोल नहीं है, और alpha, beta, gamma जो है, वो सारे 90 डिगरी के इकोल है, और इसके example है, KNO3, BASO4, similarly इसके बाद आता है, hexagonal और फिर आता है, rhombohedral और trigonal, hexagonal जो होता है, वो primitive होता है, और rhombohedral और trigonal भी primitive शो करता है, primitive कौन से होते हैं, भी particles कहाँ पर मिलेंगे, सिरफ corners पर मिलेंगे, यहाँ पर दोनों में आप इनका याद कर लीजेगा, agilent और इनका bond angle plus example, तो एक आपको चीज और बताती हूँ, मतलब यह जो है ना, जितने भी इसको याद करने के लिए, मैंने एक video lecture बनाया, जिसमें आपको trick की form में इसको मैंने याद कर वाया, आप वो video lecture खोल के इसको याद कर सकते हैं, इसके बाद दो और हमारी रह जाते हैं, monoclinic और tri clinic जो की paper में बहुत पूछे जाते हैं, तो monoclinic के भी दो cases हैं, primitive और end centered, primitive कौन से होते थे मतलब भी सिरफ corner पे, end centered का मतलब क्या होता था, corner के साथ साथ दो opposite faces पर होना, यहाँ पर ABC 3O equal नहीं है, और यहाँ पर beta 90 degree के equal नहीं है, लेकिन alpha और gamma 90 degree है, tri clinic में क्यों होता है, ना तो ABC एक दूसरे के equal है, और ना ही alpha, beta, gamma 90 degree के equal है, तो यह बहुत पूछा जाता है, tri clinic का भी case, ठीक है students, आप देखिए, जो अभी हमने structure, जो अभी हम पढ़ रहे थे, सबसे पहले diagram आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर अभी जो हमने table बनाया है, इस table से हमने 14 तरह के bravis lattice लिए, कौन से कौन से देखो, मैं दिखाती हूं दुबारा आपको, table को यह कोलो, table में देखो, पहला आता है primitive, फिर आता है body centered, फिर आता है face centered, आपको सब के पता चली गए है, 14 कौन से है पता चल गए है ना, यह वहले मैंने अभी yellow pen से mark करें है, यह 14 की बात कर रहा है, primitive body centered, primitive cubic unit cell, body centered cubic unit cell, face centered cubic unit cell, फिर primitive tetragonal, body centered tetragonal, ऐसे करके, यह 14 में हमने इसको classify कर दिया, यह structure देखने को आपको मिलेगा, सारों के structure है, 14 के 14, आप structure को भी देख सकते हैं, पहला structure है primitive या simple, जहां पर particles कहा हैं, सिरफ corner पर ने देखो, सिरफ corner corner पर आपको particles जो हैं, हमें देखने को मिल रहे हैं, उसके बाद आता है body centered, body centered का मतलब कर आता है, आपको देखने को मिलेगा, और face के center पर भी देखने को मिलेगा, ठीक है, यह सारे जो हैं, यह 3 है cubic वाले के, देखो, यह cubic में के 3 parts हैं यह रहे, यह cubic के 3 parts हैं इन 3 parts को सबसे पहले उसने show किया, देखो, उसके बाद जो दो आते हैं, देखो, यह tetragonal के आते हैं, tetragonal के अंदर एक होता है primitive, एक होता है body centered, बदलब angle, edge length, आप उपर उस table से याद कर लो, और फिर उसको उस तरह से आप draw कर सकते हो, फिर उसके बाद आपको देखने को मिलते हैं, orthorombic का case, और last में आपको देखने को मिलेगा, तो आप ये structures को सारे को देख लीजेगा, उपर वाला जो table से उपर एक structure से ये, इन्हें भी आप अच्छे से देख लीजेगा, यहाँ पर उन्हेंने angle वगेर और shape अच्छे से दिखा रखी है, so students, आज का ये video lecture यहीं finish होता है, आज के इस video lecture के अंदर हमने study किया, crystal lattice क्या होता है और unit cell क्या होता है, unit cell की types क्या होती है, primitive और centered, centered के अंदर भी हमने 3 देखी, body centered, end centered और face centered है ना, so अगर आज का video lecture आपको अच्छा लगए, और अगर आपको कहीं पर doubt लग रहा है, तो आप क्या कीजिए, जो हमारे lectures है ना, जो मैंने upload किये हैं chapter के, उनको खोल के एक बर वो lectures देख लीजिए, आपको पक्का हो जाएगा topic, हालाकि जरूरत नहीं पड़ेगी, मैंने सारे points cover कर ही दिये हैं, लेकिन जो table वाला है, मैं दुबारा बोल रही हूँ, table को मैंने trick की form में याद करवा है, आप वो वहाँ जाकर देख सकते हैं, एक और ची students, कई students कह रहे थे भी, उनकी NCRT जो है, वो previous version edition की है, तो मैं PDF साथ साथ अवेलेबल करवा रही हूँ, नई NCRT लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप क्या कीजिए, PDF जैसे चारचर पेजम देन के जैसे करते हैं, जैसे Tuesday को और Thursday को, वो जो चीज एक्स्ट्रा है ना, उसको वहाँ पर, मतलब कट करके, printout निकालके, वहाँ पर staple कर दीजिए, अपनी NCRT में, क्योंकि बाकी सारी लाइन सेम हैं, कहीं न कहीं जो फरक आपको दिखेगा, वो बस उसके अंदर add कर दीजिएगा, staple करके, तो नई लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, PDF डाउनलोड करती रहेगा, PDF आपको description के अंदर मिल जाएगी, So students, अगर आज का विडियो लेक्चर आपको अच्छा लगा है तो like कर दीजिए, बहुत अच्छा लगा है तो share कर सकते हैं, comment कर सकते हैं, और जिन्होंने चानल को subscribe नहीं किया, वो चानल को भी subscribe कर सकते हैं, Thanks a lot dear students, Have a good day!